सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आज मैं एक टॉपिक के साथ आपके सामने फिर आई हूँ। सभी दीदियों लोग, आपसे एक मुझे गुजारिश है, आप लोग मेरा टीवी चैनल जो है Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं कर रही हैं, क्या आपको और जानकारियाँ नहीं चाहिए? बस इतनी जानकारियाँ चाहिए। अब इसके बाद मैं क्या वीडियो बनाना बंद कर दूँ? अब मैं कोई भी टॉपिक, कोई भी योजना आपके पास ना लेकर आऊँ? अगर आपको चाहिए नई नई योजनाएँ के बारे में जानना है, स्वयं सहायता से जुड़ी अगर हर एक वीडियो का आपको लाभ उठाना है, फ़ायदा लेना है, और आप चाहें कि आपको सबसे पहले जानकारी एसएचजी में, जी हाँ, स्वयं सहायता में कोई भी अगर नया योजना आ रहा है आपके पास तुरंत पहुंच जाए, तो आपको भी तो जुड़ना होगा। कहाँ? Prerana tv Channel. जी हाँ, Prerana tv Channel से जुड़ जाए और नई नई जानकारियाँ समूह के द्वारा जो आती हैं आपको मिलेगी। चलिए ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक पे आ जाते हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषाहार बंद होने के बाद अब शासन ने राष्ट्रीय आजीविका मिशन एनआरएलएम के स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को आंगनबाड़ी केंद्रों में इसे मुहैया कराने की जिम्मेदारी दी है। जी हाँ दीदी लोग, जैसे मैंने आपको पहले वीडियो में बताया है कि ये जो है राशन अब आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बांटती थी और और जैसे मैंने दीदी आपको एक पहले वाले वीडियो में बताया था कि समूह में, जी हाँ, समूह में कैसे पैसा आएगा, कैसे मानदेय मिलेगा, पूरी जानकारी आपको दी है। आज इसी टॉपिक में उससे कुछ ही मिलती जुलती मैं बताऊंगी। जैसे कि आप लोग को पोषाहार कैसे बांटना है, बांटना क्या है आपको समूह में, समूह में पैसा लेकर जो आपका पंद्रह हज़ार आया रिवॉल्विंग फंड, उसको जो है पहले आपको खाते में जमा करना है, फिर उसी पैसे से आपको चने की दाल लेनी है और चने की दाल लेकर समूह में वितरण कराना है। समूह के महिलाओं को नहीं वितरण कराना है, आपको कार्यकर्ता जो है आंगनबाड़ी है उनको देना होगा। ये आप पहले ध्यान से समझ जाए कि आपको करना क्या है, क्योंकि बार-बार एक ही दो बार महिलाएं बार-बार हमसे पूछी जा रही हैं। तो मेन टॉपिक इसमें यही है कि महिलाओं को आंगनबाड़ी केंद्रों में इसे मुहैया कराने की जिम्मेदारी दी है। ये बात समझें, आंगनबाड़ी केंद्रों में इसे मुहैया कराने की जिम्मेदारी दी है। जी हाँ, जो केवल चावल, गेहूं, दाल कोटेदार, जी हाँ, गेहूं, चावल, दाल कोटेदार, गेहूं, चावल, दाल कोटेदार व घी के साथ सूखा दूध का पाउडर केंद्रों में वितरित करेंगी। बाल विकास परियोजना जिला कार्यक्रम अधिकारी डीपीओ सुजीत, जी हाँ, सुरजीत सिंह ने बताया कि महाराष्ट्र, झारखंड, उत्तराखंड राज्यों में एनआरएलएम के समूह की महिलाओं द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों पर ड्राई राशन वितरित किया जा रहा है। इसमें गेहूँ, दाल, चावल, घी व सूखा दूध पाउडर शामिल है, जो कोटेदार व एक दूध का एक दूध का काम करने वाली कंपनी से लेकर वितरित किया जा रहा है। यह कार्यक्रम वहाँ सफल भी रहा है। उसी तर्ज पर प्रदेश में भी समूहों द्वारा पोषण आहार वितरित करने का फैसला किया गया है। इसके लिए शासन ने पूरी गाइडलाइन बना ली है। जी हाँ, इसके लिए शासन ने पूरी गाइडलाइन बना ली है। राशन वहीं से उठाया जाएगा जहाँ से राशन कोटेदार की दूरी ज़्यादा ना हो। इतनी मात्रा में उपलब्ध होगा पोषण आहार। डीपीओ ने, जी हाँ, डीपीओ के अनुसार छः माह से छः साल के बच्चे को हर माह एक किलो चावल, डेढ़ किलो गेहूँ, चार सौ ग्राम सूखा दूध का पाउडर, पचहत्तर ग्राम दाल, पचहत्तर ग्राम दाल व तीन माह में चार सौ पचास ग्राम घी, देसी घी वितरित किया जाएगा। गर्भवती महिलाओं को भी यही सुविधा दी जाएगी। इससे आधा किलो चावल व तीन सौ ग्राम सूखा दूध की बढ़ोतरी की गई है। छः माह से लेकर तीन साल के कुपोषित बच्चों को सभी सुविधाएँ बच्चों को सभी सुविधाएँ यही रहेगी, बल्कि गेहूँ की दर बढ़ाकर ढाई किलो कर दी जाएगी। डीपीओ के अनुसार दूध, घी, सूखा पाउडर को ऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन से उपलब्ध कराया जाएगा। अनाजों की अलग अलग पैकेज पैकेज करने की ज़िम्मेदारी समूह की महिलाओं की होगी। वे केंद्रों में जाकर इसकी आपूर्ति करेंगी। पोषण आहार का सामान हर माह की पाँच तारीख तक बच्चों के घर हर हाल में पहुंचाना अनिवार्य है। जी हाँ दीदी, आप लोग भी इस बात पे ध्यान दें, क्या आपके यहाँ आंगनबाड़ी में पोषाहार बांटे जा रहे हैं कि नहीं बांटे जा रहे हैं? और ये भी देखना ध्यान से ज़रूरी है, क्या सारे बच्चों को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है।
समूह में समूह की महिलाएँ जो हैं, ड्राई राशन तैयार तो कर रही हैं, उनको ड्राई राशन तैयार कर कर जो है आंगनबाड़ी में देना है और आंगनबाड़ी के कार्यकर्ता से रिसीविंग ले लेना है और आंगनबाड़ी की कार्यकर्ता ही बांटेंगी। लेकिन हम लोग को भी ध्यान देना है, आप लोग आसपास हैं, अगर मेरा वीडियो देख रहा है तो प्लीज़ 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 लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये गरीब बच्चों का सवाल है। जी हाँ, कैसे? क्योंकि जब तक उनको ये चीज़ें मालूम नहीं होंगी कि आंगनबाड़ी में क्या बट रहा है और कितना बट रहा है और किसको किसको बट रहा है, तब तक कैसे कोई महिलाएँ राशन पा सकेंगी। ये देखा जा रहा है आमतौर पर मुझे कितने भी फ़ोन को कॉल्स आए हैं इसी मैटर को लेकर कि कहना, उनका कहना है कि दीदी राशन तो बटे लेकिन हमारे बच्चों को नहीं मिला। ये भी कहना है हमारे घर में कुपोषित बच्चे हैं, राशन समूह द्वारा दिए गए और किसको किसको मिला और हम लोग के बच्चों को तो मिला ही नहीं, बोल रहे हैं कि अब राशन ख़त्म हो गया है। और कुछ दीदियों का ये भी कहना है, फ़ोन आया है कि हमारे यहाँ अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष राशन लाई है, बांटी और बच गया है। अब जो बच गया है वो कहाँ जाएगा? और उनके यहाँ इसी के लेकर विवाद भी चलना स्टार्ट हो गया है कि राशन बच गया है, गेहूँ चावल दाल, अब तो बच्चों को ये लोग बांटी भी नहीं, बचा ली। क्या यह राशन ब्लॉक पे चला जाएगा? क्या यह राशन जो अब दोबारा उस महीने बांटा जाएगा उसी में एडजस्ट किया जाएगा? क्या यह राशन ये महिलाएँ अपने पास ही रखेंगी? अगर ये रखेंगी तो हम क्यों नहीं रखेंगे, क्योंकि हम भी सचिव हैं। उसमें अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष वितरण का उसी में किसी का विवाद ये है। इस प्रकार की भी बातें आ रही हैं। तो आप लोग पहली बात ध्यान दें कि अगर जो भी कार्यकर्ता वितरण कर रही हैं आंगनबाड़ी में, आप लोग जाके पता करें, आप लोग पहले से ही राशन ले रहे हैं जिसको पंजीरी बोलते हैं, तो अब जो राशन मिल रहा है आप लोग को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, आप लोग भी लेने का प्रयास करती रहें, क्योंकि कहीं-कहीं ये भी भ्रष्टाचार जो चल रहा है, भ्रष्टाचार कभी ख़त्म नहीं होने वाला, चाहे योगी जितना भी लागू कुछ कर दे तो भ्रष्टाचार हमेशा चलता है और चलता ही रहेगा, क्योंकि इसका कोई निवारण ही नहीं है। तो हम लोग को, आप लोग को जागरूक होना है। आप आंगनबाड़ी में जाके पता करें क्या क्या राशन बढ़ रहा है, कितना बढ़ रहा है, ये मेरे वीडियो के द्वारा आपको पता चल रहा है और आप लोग लेने का प्रयास करें और उनसे पूछें क्यों नहीं बढ़ रहा, क्यों हमें नहीं मिल रहा है। जिसको भी ये राशन न मिले आप जाके आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के ऊपर पूछें और आंगन कार्यकर्ता आपको बताएंगी क्यों और क्या कारण है आप लोग को राशन नहीं दिया जा रहा है। और आज के वीडियो में इतना ही। और एक बात और, जो आपको मानदेय वाली बात है अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष को, इसका अभी सूची नहीं तैयार हुई। अगर जिस दिन सूची इसकी तैयार हो जाएगी मैं इसका वीडियो डाल दूंगी कि अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष को कितने मानदेय मिलेंगे, क्योंकि ये मुझे भी नहीं समझ में आ रहा है कि काम खो जा रहा है। बाईस हज़ार खाते में आएंगे ये भी मालूम है, लेकिन जो है पंद्रह हज़ार चने की दाल, पन्नी, पॉलिथीन जो भी लगे, लेकिन अभी मानदेय तय क्यों नहीं किया गया? काम करा के उसके बाद मानदेय तय करना ये कहाँ की समझदारी है।
तो मानदेय अभी मुझे भी नहीं पता है, अभी सूची इसकी नहीं आई है। जब अगर नेट पे कहीं मैं खोजूँगी, इसको सर्च कर रही हूँ, अगर आपको जिस दिन मुझे पता चल रहा है कि इसका मानदेय इतना बना है तो आपको मैं वीडियो के थ्रू बता दूँगी। और आप लोग वीडियो देखते रहें, जानकारी पाते रहें। मानदेय अच्छा खासा मिलेगा, कम नहीं मिलेगा। अगर वीडियो को पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये सभी गरीबों का सवाल है। धन्यवाद।